बिस्मिल्लाई रख्मार रहीम, असलाम अलेकुम। Dear viewers, मैं आपका होस्ट इक्बाल आरिफ नकवी। मैं आपको आइकॉम पार्ट वन, Principles of Economics के सब्जेक्ट का पेपर पैटर्न बताना चाहरा हूँ। Dear viewers, इस पेपर के टोटल मार्क 75 होते हैं और जिसमें qualify करने के लिए आपको 25 marks required होते हैं। इसमें सबसे पहला portion objective का होता है जिसमें 15 MCQs होते हैं और वो 15 marks के होते हैं और वो 15 आपने attempt करने होते हैं। इसके बाद subjective section 1 है जिसमें question number 2, question number 3, question number 4 होते हैं। इनमें 2, 3, 4 हर एक question के अंदर 99 short questions given होते हैं। जिनमें से 6, 6, 6 short questions attempt करने होते हैं। और 3, 3, 3 की choice होती है। इस लिहाज से इन 3 questions के short question बनेंगे 18 और हर एक short question 2 marks का होता है। और इस portion के total 36 marks बनेंगे। थर्ड portion होता है subjective section 2 जिसमें question number 5, 6, 7, 8, 9 तक total 5 questions होते हैं जिसमें से 3 attempts करने होते हैं। हर एक question के जो marks हैं वो 8 हैं। तो 3 questions के total marks बनेंगे 24 ये तीसरा portion है। 15 plus 36 plus 24 अगर हम इनको add करें तो total 75 marks बनते हैं। अज़ हम आपते हैं थ ने खिए से 1 हैं। स्वकर 1 आपक्शश,सान डचल객,सारी करें उत्थ पत्पर 2 बrióत किवा हैं पस्टावर淺